अब थोड़ा बात कर लेते हैं रिजर्व वर्ड्स क्या होते हैं। तो ये रिजर्व वर्ड्स क्या होते हैं, जो भी वेरिएबल नेम्स या आइडेंटिफायर्स वगैरह होते हैं उसमें हम इनका यूज नहीं कर सकते। For example I N, in, A N D या डी ई एल, इस तरह के कुछ वर्ड्स हैं जो उस लैंग्वेज में होते हैं। इस तरह के वर्ड्स हर लैंग्वेज में होते हैं। तो पाइथन में कौन-कौन से हैं हमारे पास रिजर्व वर्ड्स? ये कुछ एक वर्ड्स आपके सामने आ रहे हैं, ये कुछ वर्ड्स को हम इसका यूज जो है वो नहीं कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं वेरिएबल डिक्लेरेशन की, कि वेरिएबल डिक्लेयर कैसे। हमने नेमिंग रूल सीख लिए, ठीक है जी, हमने आइडेंटिफायर्स का पता कर लिया, आइडेंटिफायर्स क्या होते हैं, कैसे कैसे उसको नाम दिया जाता है, कैसे किया जाता है। अब डिक्लेयर कैसे करते हैं, क्या है कि बहुत सारी लैंग्वेज में है, क्या होता है कि सबसे पहले तो वेरिएबल को डिक्लेयर ही करना पड़ता है। मतलब क्या होता है कि मेमोरी में उसके लिए स्पेस जो है वो छोड़नी पड़ती है, तभी जो है वो आगे बढ़ता है। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें सी या सी प्लस प्लस की, तो उसमें क्या होता है कि पहले जो है वो वेरिएबल डिक्लेयर होता है, बाद में यूज होता है। बट पाइथन में ऐसा नहीं है। पाइथन में क्या है कि अगर आप वेरिएबल डिक्लेयर नहीं करते हैं और उसको बाद में यूज करना चाहें तो आप उसको सीधा ही यूज कर सकते हैं। ठीक है जी, तो ये तो बात हुई पाइथन की। अब आगे बढ़ते हैं। अब क्या होता है कि एक मेमोरी स्पेस जो है वो पहले ही छोड़ दी जाती है on the behalf of variable itself. For example क्या है कि अगर मैं x is equal to ten लिख दूं या x y is equal to कोई स्ट्रिंग लिख दूं, तो क्या होगा, वो अपने आप पाइथन जो होगा उसको वहां से नंबर को x जो x टाइप को न्यूमेरिक बना देगा और xy को अपने आप स्ट्रिंग टाइप का बना देगा। तो हमें कुछ बताने की जरूरत नहीं है, पाइथन जो होगा वो अपने आप जो होगा उसको ले लेगा।